दोस्तों, जब भी आप EXCEL से रिलेटेड जॉब के लिए अप्लाई करने जाते हैं तो मैक्सिमम टाइम आपने ये सुना होगा कि क्या आपको vlookup लगाना आता है। मतलब अगर आपको EXCEL पे जॉब चाहिए तो सबसे पहले टर्म या पहला क्वेश्चन वो ज्यादातर ये होता है कि क्या आपको vlookup, lookup, short and filter लगाना आता है। अब इसमें जो वर्ड मैं यूज कर रहा हूँ vlookup, वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर इंटरव्यू में सबसे पहले वो क्यों पूछा जाता है? सो, आज की इस वीडियो में आप समझेंगे कि vlookup क्या होता है, vlookup कैसे लगाते हैं और vlookup इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अब सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि vlookup का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी पूरा नाम क्या होता है। तो इसका मतलब होता है वर्टिकल लुकअप। अब अगर आप EXCEL पे कहीं पे भी जॉब करते हैं तो वहां पे जॉब क्या होगा, डेटा मैनेजमेंट का। मतलब मान लो एक कंपनी में 500 या 1000 लोग काम कर रहे हैं तो उन सभी लोगों का एक पार्टिकुलर वे में डेटा। अब यहाँ पे अगर आपको vlookup की नॉलेज है, फॉर एग्जाम्पल आपको vlookup की नॉलेज है, तो अगर आपको सुपरवाइजर आपके पास आता है, वो आपको कोई भी एक पार्टिकुलर आईडी नंबर देता है कि ये लो, ये आईडी नंबर है 426 और मुझे इसकी पूरी डिटेल्स बताओ। अब अगर 500 हजार लोगों में आप स्क्रॉल करके एक एक करके डेटा को ढूंढेंगे तो आपको क्या होगा, बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। तो vlookup में सिर्फ आईडी नंबर डालने से, मतलब vlookup फॉर्मूले के यूज के बाद सिर्फ आईडी नंबर डालने से आपको उसका पूरा का पूरा डेटा जस्ट अ सेकेंड मिल जाता है। इसीलिए vlookup इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, यहाँ पे vlookup लगाते कैसे हैं वो हम समझते हैं। तो हम यहाँ पे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ज्यादा बड़ा डेटा नहीं लिया ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। नॉर्मली हमने यहाँ पे 15 से 20 लोग का डेटा लिया है और अब यहाँ पे ये जो आईडी नंबर है 103, इसके भी यहाँ पे हम निकालेंगे इनका नाम, इनके डेजिग्नेशन और इनकी बेसिक सैलरी। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है नेम वाले सेल पे, ध्यान देना है, बहुत ही सिंपल है, बस आपको थोड़ा सा फोकस रखना है। तो यहाँ पे हमने लिया नेम इक्वल किया और यहाँ पे हम डालेंगे vlookup। अभी vlookup करने के बाद सबसे पहले टर्म यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपसे, लुकअप वैल्यू। क्या पूछ रहा है, लुकअप वैल्यू, यानी कि आप जो नेम ढूंढ रहे हो किसके बिहाफ पे ढूंढ रहे हो, तो हम ढूंढ रहे हैं आईडी नंबर के बिहाफ पे, तो आईडी नंबर हमारी होती है लुकअप वैल्यू, कोमा। अब ये बोल रहा है टेबल अरे जहां पे आपका डेटा है, तो आप यहाँ पे पहला सेल सेलेक्ट करो और शॉर्टकट में कंट्रोल को होल्ड करना है और आपको शिफ्ट को होल्ड करना है और राइट हैंड साइड एरो की को प्रेस करना है और फिर डाउन एरो की प्रेस करना है। अगर ये आपको क्लियर नहीं हुआ तो मैं बता दूं, सिंपली मैंने यहां से लेके यहां तक जो हमारी टेबल है उसको सेलेक्ट किया, कोमा, और इसके बाद ये पूछ रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर। देखो ये जो नेम है इस टेबल के बिहाफ पे नेम कौन से कॉलम पे है, पहले कॉलम में है आईडी नंबर और दूसरे कॉलम में है नेम। तो यहाँ पे हमारा इंडेक्स नंबर हुआ 2 और कोमा किया, अप्रोक्सीमेट मैच के लिए हमने यहाँ पे डालेंगे 0 और यहाँ पे हमने किया ब्रैकेट को क्लोज।
अब ये करने के बाद हमने प्रेस किया एंटर। अब 103 डाला तो सुरेश आया, जो कि आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे डालता हूँ 106 एंटर, तो 106 किसकी आईडी है, जय की, और आपको यहाँ पे जय का नाम मिल जाता है। इसी तरीके से यही Formula हम डेजिग्नेशन पे भी लगाएंगे और सैलरी पे भी। तो आप साथ साथ करेंगे इसको ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए। तो आपने डाला vlookup और लुकअप वैल्यू क्या है, किसके बिहाफ पे डेटा ढूंढ रहे हैं हम, आईडी नंबर के बिहाफ पे, कोमा टेबल अरे, तो यहाँ पे सेलेक्ट किया, control shift arrow right arrow down, इसके बाद करना है कोमा। अब डेजिग्नेशन का कॉलम नंबर क्या है, कॉलम इंडेक्स नंबर पूछ रहे हैं ना हमसे, तो 1 2 3, तो इसका कॉलम नंबर है 3 कोमा 0, ब्रैकेट किया क्लोज, प्रेस एंटर, आ गया। अब यहाँ पे बात करते हैं बेसिक सैलरी, तो दोबारा से करते हैं, क्या करेंगे, vlookup, lookup value, comma table array, तो ये रही हमारी टेबल अरे, और यहाँ पे क्या कोमा, कॉलम इंडेक्स नंबर क्या होगा हमारा यहाँ पे 1 2 3 4, 4 कोमा 0, ब्रैकेट बंद, प्रेस के एंटर। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा सिंपल है। अभी इसका मैं एक आपको एडवांस पोर्शन भी बताने वाला हूँ जो इंटरव्यू में पूछा जाता है। फिलहाल के लिए आप ये समझ गए कि vlookup कितना इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे मैं कोई भी आईडी डालता हूँ, सपोज मैंने डाला 101, प्रेस कर दिया एंटर, आप देखेंगे यहाँ पे राजेश मैनेजर 50,000। इसी की जगह अगर हम डालते हैं 1010 आईडी, हमारे सामने पूरी डिटेल। तो ये तो फिर भी 3 कॉलम थे, हो सकता है कॉलम 10 हो, हो सकता है कॉलम 11 हो, और वहां पे सिर्फ आईडी नंबर डालने से सारा कुछ आराम से आ जाएगा। अब कई बार इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है कि ये जो आपने किया यहाँ पे कि यहाँ पे मैं कॉलम नंबर डाल रहा हूँ इसमें 2 3 4, तो मुझे गिनना पड़ रहा है। इसकी जगह हम यहाँ पे किसी और फॉर्मूले के थ्रू जहां हमें गिनना ना पड़े और ड्रैग करने पे, जैसे आपने नोटिस किया होगा टोटल निकालने के टाइम या और कुछ निकालने के टाइम जब आप ड्रैग करते हैं तो ऑटोमेटिकली आगे की वैल्यूज आ जाती है। तो अगर मैं इसको ड्रैग करूंगा तो यहाँ पे आंसर हमारा सही नहीं आता। तो हम यहाँ पे आते हैं, जैसे मैंने 111 किया तो आप देखिए क्या आ रहा है, नॉट एप्लीकेबल। तो ये चीज कैसे करेंगे, तो ये चीज करने के लिए आपको ध्यान देना है यहाँ पे, सिर्फ मैं इसी में थोड़ा सा चेंज करने वाला हूँ, बस आपको फोकस करना। तो हम करते हैं F2, formula edit mode पे आ गया। अब ये जो कॉलम नंबर मैंने डाला था 2, बैक स्पेस से इसको हटा देंगे और यहाँ पे डालेंगे मैच का Formula. आई होप मैच का Formula आपको पता होगा, जो कि रो नंबर और कॉलम नंबर फाइंड करने के लिए यूज किया जाता है। अब मैच में हमारी लुकअप वैल्यू क्या है, अब मैच में हमारी लुकअप वैल्यू क्या है, मतलब हम किसका कॉलम नंबर ढूंढ रहे हैं, हम ढूंढ रहे हैं नेम का, कोमा। अब लुकअप अरे यानी ये जो नेम है इसका अरे कहाँ है, तो ये अरे यानी कि कौन से एरिया में, ये इस एरिया में, कोमा 0 एग्जैक्ट मैच के लिए और ब्रैकेट को बंद किया, प्रेस कर दिया एंटर। आप देखिए यहाँ पे नॉर्मली आ गया 110 किसकी आईडी है, विक्रम की, और ये आ गया।
लेकिन अभी भी जब मैं इसको ड्रैग करूंगा तो आंसर यहाँ पे प्रॉपर वे में सही नहीं आएगा। जैसे इसकी तो फिर भी सही आ गई, बट अगर हम किसी और का निकाल रहे हैं फॉर एग्जाम्पल ये, तो हो सकता है कि आंसर हमें गलत मिले। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पे 105 लिखा है और हर्ष का नेम सही है, डेजिग्नेशन सही है, लेकिन आप जब नोटिस करेंगे इसकी सैलरी तो वो यहाँ पे शो कर रहा है 16,000। ऐसा क्यों? तो देखो इसको आपको समझना होगा। इसमें थोड़ा सा हम और एडिट करने वाले हैं, F2 करेंगे। अब यहाँ पे होता क्या है कि जब आप ड्रैग करते हो तो आगे की जो सेल्स हैं वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये G5 है, ये इसके लिए हो जाएगा G6, जैसे A1 है ये हो जाएगा इसके वाले, इसके लिए A2। तो ये जो चीजें हैं ये बढ़ जाती हैं, तो हमें इसको फिक्स करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे आना है और करना है F4। अब F4 करने से क्या हो जाएगा, ये होगा फिक्स, क्योंकि देखो नेम के लिए भी लुकअप वैल्यू यही रहेगा, डेजिग्नेशन के लिए भी लुकअप वैल्यू यही रहेगा और बेसिक सैलरी के लिए भी लुकअप वैल्यू यही रहेगा। तो जब हम ड्रैग करें तो तीनों के लिए, तीनों के लिए वो जो वैल्यू है लुकअप वैल्यू सेल है वो एक ही रहना चाहिए, और ये जो टेबल है ये भी तीनों की एक ही रहेगी, तो इसको भी F4 करेंगे। क्या करेंगे, F4 functional keys, और मैच के फॉर्मूले में ये जो अरे हमने लिया है इसको भी हम कर देंगे फिक्स। इतना करने के बाद सिर्फ ये जो मैच में आपने लुकअप वैल्यू लिया है सिर्फ इसको आपको फिक्स नहीं करना और एंटर करना है। अब जब आप इसको ड्रैग करोगे तो ये ऑटोमेटिकली बिल्कुल सही रिजल्ट आपको यहाँ पे प्रिंट करके देगा। सो ये था दोस्तों vlookup formula, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि vlookup का पूरा मतलब क्या है, वर्टिकल लुकअप, और इसकी मदद से आप बड़े से बड़े डेटा को बड़ी ही आसानी से सर्च आउट कर सकते हो। साथ ही वहां लुकअप लगा के किसी भी डेटा को बड़ी आसानी से फाइंड कर सकते हो। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें, साथ ही एक छोटा सा कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.